हेलो welcome friends तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैं पेपर फाइव से रिलेटेड सारे डाउट को क्लियर करूंगा कि पेपर फाइव के लिए क्या पढ़ना चाहिए, कौन से क्वेश्चन को हमें प्रिपेयर करके जाना चाहिए, आंसर को हम किस प्रकार से लिखे, कंटेंट कहाँ से लाए, सारा चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी पेपर फाइव का गेस भी कर चुका हूँ, paper six, paper seven, paper eight सभी का गेस कर चुका हूँ। और मैं आपको बता दूँ कि सभी का पीडीएफ मेरे पास अवेलेबल है, अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना नंबर दे दूंगा, उस पर आप मुझे व्हाट्सअप करना, कॉल मत करना, है ना। मैं आपको बता दूंगा कि पीडीएफ कैसे मिलेगा। और मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो मैं केवल उसी स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूं जो पीडीएफ लिए हुए हैं, क्योंकि अगर आप पीडीएफ नहीं लिए होंगे तो यहाँ पे आप हमारे बात को ढंग से नहीं समझ पाएंगे। तो जो पीडीएफ लिए हैं उसी के लिए मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, सारा गाइड उसको देने जा रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। देख तो देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि पेपर फाइव में पांच ग्रुप में क्वेश्चन आता है, जिसमें से पहला ग्रुप में जो क्वेश्चन आएगा दोस्तों वो आपका पंद्रह मार्क्स का होगा। और मैं आपको यहाँ पे इतना सारा गेस किया हुआ था, लेकिन मैं अब आपको बता दूं कि बस ये जो आप देख रहे हो Romantic Criticism और मॉडर्न क्रिटिसिज्म, वो तो मैं अब आपको बस इसलिए गेस कर दिया था ताकि आप इसको जानो, क्योंकि ये बेसिक सा चीज़ है और न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म और Victorian Criticism को समझने के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं आपको ये गेस किया था। लेकिन अब बिल्कुल ही नहीं इसको तैयारी करना है, आपको केवल दो प्रिपेयर करना है ग्रुप ए से, न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म और Victorian Criticism. यहाँ से क्वेश्चन एक आ जाएगा और इसको लिखना किस प्रकार से है तो चलिए हम सभी को वन बाय वन डील करते हैं। तो चलते हैं पहले न्यू न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म और फिर Victorian Criticism पे। तो देखिए न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म कहाँ है, यहाँ पे आप लोगों को मैं नोट प्रोवाइड करा चुका हूँ। इस प्रकार सेम टू सेम मैं आपको बता दूँ कि लास्ट में भले ही कुछ लिखिए, लेकिन शुरू का पंद्रह से बीस लाइन आप हमारे गेस से ही जरूर लिखना, क्योंकि कंटेंट बहुत अच्छा है। मैंने सारा चीज़ पीरियड वाइज यह जो है ना, और पीरियड का भी जिक्र किया हूँ, जहाँ पे देखिए डायग्राम जहाँ पे बनने वाला है वो बना दिया हूँ। और अगर इसी प्रकार से आप लिखोगे ना तो एग्जामिनर का जो है ना मेन ध्यान इसी पे जाएगा और यही सब नंबर दिलाता है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, है ना। तो ये रहा आपका, इसके लिए देख रहे हैं यहाँ पे न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, फीचर क्या है, सभी चीज़ को मैं डील किया हूँ। वह बहुत सिंपल लैंग्वेज है, इससे सिंपल लैंग्वेज नहीं हो सकता, मैं बार बार कह रहा हूँ। ये जो मैं कंटेंट बनाया हूँ, एक छोटा सा कंटेंट बनाने के लिए न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म पे बनाने के लिए हमको दो दो घंटा लगाया है ना। तो ये हुआ आपका न्यू क्लासिकल क्रिटिसिज्म। सेम इसी प्रकार से Victorian Criticism है, मैं आपको ले चलता हूँ वहाँ पर भी। देखिए ये रहा आपका Victorian Criticism, ये सारा आप देख रहे हो। सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शन लिखा हूँ कि आखिर विक्टोरियन पीरियड क्या है। विक्टोरियन पीरियड पीरियड के बताने के बाद मैं आपको बताया हूँ कि Victorian Criticism में किस प्रकार से क्रांति आया। तो तीन स्टेज में आया। फर्स्ट स्टेज जिसका पीरियड ये है, सेकंड स्टेज जिसका पीरियड ये, इसी प्रकार से उसके बाद मैं सभी पीरियड को एक्सप्लेन किया हूँ। तो ये सब आप कर लेना, है ना। उसके बाद Victorian Criticism Critic के रूप में मैथ्यू आर्नोल्ड बहुत ही फेमस है, तो इसके बारे में भी लिखना है। और उन्होंने क्या अपना रूल एंड रेगुलेशन दिए हैं Victorian Criticism में, वो सारा मैं यहाँ पे आपको लिखा हूँ कि उन्होंने कहे हैं कि सूटेबल एक्शन यानी एक्शन का होना बहुत ही जरूरी है पोइट्री में। उसके बाद बोला है मैनर एंड स्टाइल की मैनर और स्टाइल दोनों का होना बहुत जरूरी है। सारा चीज़ मैं मैं आपको बता दूं कि इस सब पे वीडियो भी मैं बना चुका हूं, वो भी आप देख सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जितना भी वीडियो बना चुका हूं सभी का लिंक वन बाय वन मैं दे दूंगा, आप लोग वहां से इसको देख लेना। और एक बात और मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि देखिए ये जो है ना, ये जो Neo-Classical Criticism है, Neo-Classical Criticism का जो आंसर है वो केवल यहाँ तक है। कहाँ तक? केवल यहाँ तक। ये जो आप देख रहे हो ये है आपका जो ग्रुप सी में पंद्रह मार्क्स का एक्सप्लेनेशन आता है, इसके लिए केवल ये चीज़ आपको पंद्रह मार्क्स दिला देगा कंफर्म। और मैं आपको बता दूं कि एक्सप्लेनेशन यानी इस पार्ट को मैं एक अलग वीडियो में बताऊंगा आपको, क्योंकि उसमें थोड़ा मैं डीप में जाऊंगा। तो पंद्रह मार्क्स में समझिए वहाँ पे आप question definitely A to Z मिल जाएगा। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप लिखते किस प्रकार से हो। तो पेपर फाइव के एक्सप्लेनेशन के लिए आप टेंशन मुक्त हो जाइए। क्वेश्चन अगर आएगा तो यहाँ पे मैं कीवर्ड दे दिया हूँ, ये कीवर्ड अगर आ जाएगा तो समझ लीजिएगा कि आपको आ जाएगा। जैसे देखिए ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट से जो क्वेश्चन आएगा तो अगर लाइन में आपको इम्पर्सनल दिख जाए, उसके बाद आपको डेड पोएट्स एंड आर्टिस्ट दिख जाए, इस पर, इसी प्रकार से पर्सनल फीलिंग इमोशन इस प्रकार का चीज़ दिख जाए तो वो ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट से होगा। इस पर भी मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, जो एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो लाऊंगा उसमें बात करूंगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका ग्रुप ए का। अब चलते हैं ग्रुप बी पे। ग्रुप बी भी मैं आपको बता दूं कि ग्रुप बी में आप, मैं तो यहाँ पे तीन दिया हूँ, लेकिन आप केवल दो को तैयार कर लेना, S T Coleridge and doctor Johnson. मैं एक, एक चीज़ आपको बता दूं, इस दोनों में से आप किसी को भी स्किप मत करना। और टी एस इलियट को भी करना आपका मजबूरी इसलिए हो जाता है कि पेपर सिक्स के लिए ये जो है ना T S Eliot as a literary critic, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर सिक्स में आएगा ही, तो इसलिए आपको तीनों करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं केवल एस टी कोलेरिज और डॉक्टर जॉनसन को लिया हूँ और टी एस इलियट के बारे में मैं पेपर सिक्स में लिया हूँ। जब मैं पेपर सिक्स का वीडियो बनाऊंगा तो वहाँ पे आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए पहले चलते हैं हम एस टी कोलेरिज और डॉक्टर जॉनसन पे। इसके अलावा मैं पेपर फाइव के लिए ज़्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को गौर से सुनना। चलते हैं हम अब कहाँ पे, डॉक्टर जॉनसन और एस टी कोलेरिज पे। यहाँ पे मैं Romantic Criticism ये सब पे भी बना दिया हूँ, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़िएगा, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है। तो देखिए किस प्रकार से लिखेंगे, मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिख दिया हूँ कि इसका नाम लेकर के जन्म यहाँ हुआ, इतने ईस्वी में यहाँ पे हुआ, डेथ, ये सारा चीज़। उसके बाद फेमस वर्क जो इसका हो गया बायोग्राफिया लिटरेरिया, ये सब इंपॉर्टेंट है। The Rime of Ancient Mariner, Kubla Khan, ये सब मैं आपका यहाँ पे नोट बना के लिख दिया हूँ। ऑक्यूपेशन में ये पोएट थे, क्रिटिक्स थे, फिलोसफर थे, थियोलॉजियन थे और ये जर्मन फिलोसफर और राइटर से प्रभावित हुए थे। लेकिन अगर आप यहाँ पे कुछ अगर अपना एक्सपीरियंस का यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे आप कर सकते हो। मैं तो यहाँ पे सिर्फ बुलेट पॉइंट वाइज लिया हूँ। अगर आपको लैंग्वेज को संवारना आता है तो आप आराम से लिख सकते हो कि S T Coleridge was born at, इस प्रकार से लैंग्वेज में। और लैंग्वेज में कैसे डील करेंगे तो मैं टी एस इलियट को डील किया हूँ, वहाँ पे आप देखोगे तो उससे आपको आइडिया आ जाएगा। और उसके बाद पहले इंट्रोडक्शन ये सारा चीज़ हुआ। अब मेरा जो मेन क्वेश्चन था S T Coleridge as a literary critic, वो क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो जाता है। S T Coleridge one of the greatest greatest literary critics, और उसके बाद theory of imagination and fancy, ये इसका दिया हुआ रूल एंड रेगुलेशन है। इसी प्रकार difference between prose and poetry, यानी प्रोस और पोएट्री में क्या डिफरेंस होना चाहिए, ये यहाँ पे एस टी कोलरिज बताए हैं। उसी प्रकार पोएट्री का थीम क्या होना चाहिए, रास्टिक लैंग्वेज, ये सारा चीज़ यहाँ पे लिया हूँ, पढ़ोगे बहुत सिंपल है। उसके बाद poetic diction, nature, super natural poetry, ये सारा चीज़, ये सारा ये दिए हैं रूल एंड रेगुलेशन। सेम इसी प्रकार से डॉक्टर जॉनसन में मैं यहाँ पे बेसिक सारा चीज़ लिया हूँ इसके बारे में कि जन्म कहाँ हुआ, कौन कौन से बुक वो लिखे हैं, वो पेशे से क्या हैं। उसके बाद उसका जो मेन क्वेश्चन आता है एज ए क्रिटिक, तो उसको यहाँ पे लिया हूँ, है ना। उसके बाद उसको जो है ना दोस्तों, ये जो शेक्सपियर्स, ये कहाँ गए, प्रीफेस टू शेक्सपियर, इसका एक बहुत ही बड़ा वर्क है, किताब है, उसमें उन्होंने अपना क्रिटिक, एज ए क्रिटिक अपना रोल और रेगुलेशन वो दिए हैं और क्या-क्या दिए हैं ये सारा आप यहाँ पे देख रहे हो पॉइंट वाइज करके। एक पॉइंट ये है, उसके बाद अगला है उसके अनुसार कि ट्रेजिक एंड कॉमिक एलिमेंट्स में क्या मिंगलिंग होती है, उसके बाद थ्री यूनिटीज़ इस सब के बारे में वो जिक्र किए हैं। उसके बाद फॉल्ट्स ऑफ शेक्सपियर, शेक्सपियर यानी उसमें क्या फॉल्ट है वो सभी बताए थे। उसके बाद कंक्लूजन, तो ये हो गया आपका दूसरा क्वेश्चन। उसके बाद देखिए टी एस इलियट के बारे में ऐसे मैं यहाँ पे आपको बेसिक सा इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ, है ना, तो वो हुआ। अब चलते हैं ग्रुप सी पे, चलते हैं आपको ले चलते हैं मेन क्वेश्चन पे पहले। तो देखिए वहाँ पे ग्रुप सी में देखिए क्या हुआ, तो आप यहाँ पे थोड़ा गौर से समझिएगा। ग्रुप सी में जो क्वेश्चन आएगा वो तीस मार्क्स का आएगा। तीस मार्क्स में से पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, आपको मैं बता दूँ एक्सप्लेनेशन से, और पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आएगा लॉन्ग क्वेश्चन, और उसमें क्या होगा तो तीन ही टॉपिक से क्वेश्चन आएगा, tradition and individual talents, function of criticism and frontiers of criticism. तो मैं आपको बता दूँ कि फ्रंटायर्स ऑफ क्या बोलते हैं, फ्रंटायर्स ऑफ क्रिटिसिज्म, वहाँ से क्वेश्चन 2020 में आ चुका है, इसलिए 2021 में वहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन आएगा तो वो tradition and individual talents and function of criticism यहाँ से। और एक चीज़ और याद रखिएगा, फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म को वर्कशॉप ऑफ क्रिटिसिज्म भी कहते हैं, तो यहीं से क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म का एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वहाँ से भी एक क्वेश्चन आता है, और वो क्वेश्चन ये है कि क्वेश्चन आपसे आएगा कि टी एस इलियस, इलियट के अनुसार कौन दो ऐसा टूल है जिसका प्रयोग literary Critic में क्रिटिक लोग करते हैं। तो उस सब के बारे में भी मैं पीडीएफ में लिया हूँ, मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं पहले ग्रुप सी में, है ना। और ग्रुप सी में जो पंद्रह मार्क्स का एक्सप्लेनेशन आया उसके लिए आप टेंशन फ्री रहिएगा। उसके लिए मैं चार पाँच मिनट का एक वीडियो आपके बीच लाऊंगा जिसमें आपको सारा चीज़ बता दूंगा कि ये आखिर है क्या। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं ग्रुप सी में। तो देखिए ग्रुप सी मेरा यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। तो ग्रुप देखिए यहाँ पे मैं ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट्स जो एस्से है, क्रिटिकल एस्से, उस सारे को मैं यहाँ पे लिया हूँ। और क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा, तो यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है describes concepts of tradition in individual talents, इस प्रकार से क्वेश्चन आता है। जैसे अगर देखिए उसका देखिए इम्पर्सनल पोएट्री, ये क्वेश्चन 2020 में यहाँ से पिकअप किया था इम्पर्सनल पोएट्री से, है ना। तो ये आप याद रखिएगा। उसके बाद उसका कंक्लूजन क्या है इस एस्से का, ये मैं यहाँ पे यूज किया हूँ। देखिए क्वेश्चन ये आने की संभावना हद तक है। What according to T S Eliot are the two tools which a literary critic uses in criticising a work of art. तो वो कौन कौन सा दो टूल है, तो वो दो, दो टूल जो है दोस्तों ये है कंपैरिजन, कंपैरिजन एंड एनालिसिस। और यहाँ से एक्सप्लेनेशन में भी क्वेश्चन आएगा, तो इसको आप कर लेना। क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाता है कि ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट्स को डिस्कस करें इस प्रकार से, या फिर आ, या तो ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट्स आएगा या फिर वर्कशॉप ऑफ क्रिटिसिज्म, दोनों नहीं नहीं और ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट्स से तो आएगा ही, फंक्शन ऑफ क्रिटिसिज्म एक और आ जाएगा वर्कशॉप ऑफ क्रिटिसिज्म। तो इसके लिए मैं यहाँ पे सारा चीज़ डील कर दिया हूँ। ये भी एक क्रिटिकल एसे है, पॉइंट वाइज इसी जिस प्रकार मैं लिखा हूँ उसी प्रकार से लिखना, कोशिश करना पूरा इसी प्रकार नहीं लिख पाओ तो कम से कम शुरू का 20 से 25 लाइन एग्जैक्ट मैं जो लिखा हूँ उसको लिख देना, वो जरूर अच्छा मार्क्स आपको देंगे देंगे, है ना, क्योंकि वो शुरू का चीज़ ही मटेरियल ही देखते हैं। उसके बाद ये तो हो गया ग्रुप सी में। अब चलते हैं ग्रुप डी में कि ग्रुप डी में क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे गौर से मेरा बात सुनिएगा, ग्रुप डी में क्या है, तो ग्रुप डी का ना दोस्तों सिलेबस दिया हुआ है और ना अब तक किसी का गेस यहाँ पे काम आया है, क्योंकि यहाँ पे होता क्या है तो अनसीन पोएम, और लेकिन 20 मार्क्स का है। अनसीन पोएम कहने का मतलब दोस्तों 10 से 12 लाइन का पोएम वो दे देता है और आपको बोलता है कि इस लाइन को एक्सप्लेन करने करे, है ना। तो सिलेबस नहीं दिया हुआ, इसलिए मैं यहाँ गेस कर नहीं सकता, क्योंकि देखिए बहुत सारे पोएम है English लिटरेचर में, 10-12 लाइन का बहुत सारा पोएम है, लाखों के तादाद में पोएम है, है ना। अगर टी एस इलियट का ही ले ले तो वो हज़ारों पोएम इस प्रकार से लिखे हुए हैं, तो बहुत सारा पोएम है। तो इसलिए मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ सजेस्ट कर रहा हूँ। अब जो हो रहा है ना, क्या हो रहा है, तो LNMU में जो है ना मोबाइल जान मोबाइल ले जाने का एंट्री होता है, है ना। तो आप करना क्या, तो शुरू का जो ये पोएम आएगा ग्रुप डी में, शुरू का मात्र चार दो से तीन लाइन आप जब जैसे ही टाइप करोगे, अपने गूगल पे जाकर के टाइप करोगे, तो वहाँ पे डायरेक्ट लिस्ट आ जाता है कि ये किसके द्वारा लिखा गया है और पोएम क्या बताना चाहता है। जस्ट आप क्या करना, शुरू से चार पाँच लाइन लिख देना कि this line, this poem has been written by इसके द्वारा और इसका जन्म यहाँ पे हुआ, ये हुआ, बेसिक सा चीज़ जो हम एक्सप्लेनेशन में आपको बताते हैं वो चीज़ लिख करके आप पोएम को जस्ट आप उतार भी दोगे ना, 20 में से 10 प्लस मार्क्स मिलने की संभावना है। देखिए यहाँ पे मैं गेस नहीं कर सकता क्योंकि मेरा गेस काम ही नहीं आएगा। यहाँ पे मैं 50 भी पोएम आपको दे दूँ तो क्वेश्चन आने की संभावना कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि पोएम बहुत सारा है, कहाँ से पोएम आएगा आएगा कोई ठीक नहीं है। और यही कारण है कि सिलेबस में भी नहीं दिया हुआ है। तो ये हो गया ग्रुप डी। अब चलते हैं ग्रुप ई में। ग्रुप डी ई में दोस्तों 20 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, है ना। टोटल आपके पास छः ऑप्शन होगा और छः ऑप्शन में से आपको केवल दो पे ही आंसर लिख, दो का ही आंसर देना होगा और दोनों दस दस मार्क्स का होगा। इसके लिए आप करना क्या, तो eco criticism, structuralism, deconstruction, allegory, pathetic fallacy, सिर्फ इतना को कर लेना। कार्निवलिज्म को मैं अ, इस नोट में जगह नहीं दिया हूँ क्योंकि ये थोड़ा टफ है, आपको इसका लैंग्वेज थोड़ा टफ लग सकता है क्योंकि इसको, इसके लैंग्वेज को हम ज़्यादा तोड़ मरोड़ नहीं सकते थे, इसलिए आप कहते कि बहुत टफ है, इसलिए मैंने केवल इस पाँच का दिया हूँ। डेफिनेटली पाँच में से है ना दो जो आपको है ना, इस पाँच में से दो आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। तो इस पाँच को आप तैयार कर लेना। चलते हैं आपको ग्रुप ई वाले पे ले चलते हैं। बहुत है, ज़्यादा टफ नहीं है, सिंपल सिंपल लैंग्वेज का यूज़ करके मैं ये सारा बनाया हुआ हूँ, है ना। जब आप पढ़ोगे तो पाओगे। चलिए चलते हैं ग्रुप ई पे। तो ग्रुप ई में देखिए यहाँ से सबसे पहले मैं पैथेटिक फैलेसी को लिया हूँ। पैथेटिक फैलेसी है क्या, डिफिनेशन लिया हूँ, किसके द्वारा ये खोजा गया, कब पहली बार ये टर्म आया, इसका एग्जाम्पल क्या क्या है, सारा चीज़ लिया हूँ। आप यहाँ पे देख रहे हो, ये हो गया पैथेटिक फैलेसी। उसके बाद यहाँ पे देखिए इको क्रिटिसिज्म। इको क्रिटिसिज्म क्या है, तो eco criticism is the study of the relationship between literature and the physical environment, यानी साहित्य और भौतिक जो पर्यावरण होता है इसका जो है ना रिलेशनशिप, संबंध के अध्ययन को हम इको क्रिटिसिज्म कहते हैं। इसी प्रकार से सारा जो इसका नोट है देख रहे हैं ना, it was also called green studies, है ना, इसे ग्रीन स्टडीज भी कहते हैं, यानी हरियाली अध्ययन ये सभी कहते हैं। तो ये हो गया इसके। उसके बाद जो इस एज के यानी इको क्रिटिक जो कुछ मेजर है इस सब का ये नाम हो गया। उसके बाद चलते हैं स्ट्रक्चरली, स्ट्रक्चरलिज्म, तो यहाँ पे ये डिस्कस किए हैं, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। उसके बाद डिकंस्ट्रक्शन, डिकंस्ट्रक्शन ये हो गया है ना। उसके बाद जो है ना एक मेरा एलेगरी, तो ये एलेगरी हो गया। और तो यही था टोटल बयालीस पेज का ये मेरा गेस है। मैं आपको बता दूं कि इसको ढंग से पढ़िएगा, है ना, इसके अलावा क्वेश्चन नहीं आएगा। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, देखिए सिलेबस लिमिटेड सिलेबस है और लिमिटेड सिलेबस में होता क्या है तो गेस करना थोड़ा आसान होता है जिसको एक्सपीरियंस होता है। तो मैं कई बार से कर रहा हूँ और यूट्यूब पे भले ही मैं पिछले छः सात एक में एक साल से हूँ, लेकिन छः छः सात महीने और एक साल से अराउंड, लेकिन ऑफलाइन का एक्सपीरियंस है, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ इसको करके जाइए, डेफिनेटली क्वेश्चन यहाँ से आएगा, बेझिझक आप टेंशन फ्री रहिए इतना को, लेकिन आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अब मैं पेपर फाइव के लिए केवल पंद्रह मार्क्स का जो एक्सप्लेनेशन हो गया उस पर वीडियो लाऊंगा, और वीडियो क्या लाऊंगा, यहाँ पे जो आप मैं आपको पेज दिखाया उसी पेज के साथ आऊँगा और सारा रहस्यमयी बात जो होगा वो सारा मैं आपको बता दूंगा। यहाँ से क्वेश्चन बाहर किसी हालत में नहीं जाएगा, है ना। ये जो हो गया ये पेज रहा, बस इतना के साथ मैं दस पाँच मिनट आपके साथ खेलूँगा और यही आपको पंद्रह मार्क्स दिला देगा, है ना। और अगर पीडीएफ लेना चाहते हैं, अगर नहीं लिए हुए हैं तो मैं एक बार आपको नंबर बोल रहा हूँ, उसको आप नोट डाउन कर लेना और हमें व्हाट्सअप करना, कॉल मत करना। ये नंबर है सत्तर अड़तालीस बिरानवे सत्तासी एंड छियालीस। इस पर आप मुझे व्हाट्सअप करना, कोई मैसेज छोड़ देना कि हमें पीडीएफ चाहिए पार्ट थर्ड का English ऑनर्स का, मैं आपको वहाँ पे लिंक दे दूंगा। आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करना होगा। वहाँ पे आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप पाँच दस रुपया कम भी दे सकते हो, कोई बात नहीं। तो और बहुत सारे स्टूडेंट कम दिए भी हैं तो कोई नहीं, और लेकिन ढंग से पढ़ना है ना। Examination का डेट भी आ चुका है, छब्बीस तारीख से एग्ज़ाम होगा, है ना, अगले महीना में अप्रैल से, तो ढंग से पढ़िए। तो यही था मेरा एक effort. Thank you so much.